बेताल कथा, भिखारी दास की कहानी। दृढ़व्रती विक्रमार्क पेड़ के पास लौट आए। वृक्ष से शव को उतारा और उसे कंधे पर डालकर हमेशा की तरह श्मशान की ओर चलने लगे। तब शव में वास करने वाले बेताल ने पूछा, राजन, इस आधी रात के समय इस भयानक श्मशान में आप जो परिश्रम उठा रहे हैं, उन्हें देखकर मेरे मन में आपके प्रति दया उत्पन्न हो रही है। अपने श्रम को भुलाने के लिए भिखारी दास नामक एक गरीब व्यक्ति की कहानी को सुनाता हूँ, सुनो। बेताल कहानी सुनाने लगा। प्राचीन काल में राजधानी नागपुर में धर्मदास नामक एक आदमी रहता था। अपनी वृद्धावस्था में उसने अपने चारों पुत्रों को पास में बुलाकर कहा, मुझे इस बात की बड़ी खुशी है कि तुम लोगों ने विविध विद्याएं अच्छी तरह सीख ली है। लोग तुम्हारे पास सलाह मांगने आते हैं, पर तुम जो सलाह देते हो उनमें से मुझे कुछ असंबद्ध दिखाई देती है। अगर अयोग्य लोगों को तुम सलाह ना दो तो तुम्हारा कुछ नुकसान नहीं होगा। धर्मदास का बड़ा लड़का न्यायशास्त्र पारंगत था। उसे राज दरबार में न्यायाधीश के सलाहकार का पद प्राप्त हुआ। वह बड़ी योग्यता के साथ अपने पद का उत्तरदायित्व निभाता था। एक दिन रामदास के पास एक गरीब आदमी पहुंच गया, जिसका नाम था भिखारी दास। उसने रामदास को अपनी राम कहानी सुनाई। भिखारी दास गरीब था, उसके पास और कुछ संपत्ति न थी, केवल एक कपरेल वाला मकान था। उसमें अपनी पत्नी व बेटी के साथ रहकर वह ज्यों-त्यों अपने दिन गुजारा करता था। पर अब नगर के एक अमीर धनगुप्त ने उसका वह मकान खरीदना चाहा। भिखारी दास ने अपना मकान बेचने से साफ इनकार किया। इस पर एक दिन धनगुप्त उसके घर पहुंचा और उसको धमकाया, मैं तुम्हें चार दिनों की अवधि देता हूँ। तुमने अपना मकान मुझे नहीं बेचा तो मैं गुंडों को बुलवाकर तुम्हारे परिवार को यहाँ से खदेड़ दूंगा। अब भिखारी दास के सामने बड़ी समस्या उठ खड़ी हुई। करूँ तो क्या करूँ? रामदास ने सलाह दी, न्यायाधिकारी के पास शिकायत करो। भिखारी दास ने दीनतापूर्ण स्वर में प्रार्थना की, देखो, न्यायाधिकारी और धनगुप्त के बीच घनी मित्रता है। मुझे नहीं लगता कि मेरे प्रति न्याय होगा। कोई और उपाय सुझाकर मेरी रक्षा कर सकोगे? वे दूध का दूध और पानी का पानी कर देंगे। रामदास ने थोड़ी देर सोचा और फिर कहा, अगर तुम्हारी धारणा है कि न्यायाधिकारी से तुम्हें न्याय नहीं मिलेगा तो दूसरा उपाय तुम्हें सुझाता हूँ। हर मंगल को राजा आम जनता की शिकायतें सुनते हैं। कल ही मंगल है, तुम जाकर राजा के दर्शन करो, वहाँ तुम्हें अवश्य न्याय मिलेगा।
वैसे धनगुप्त मेरे शत्रु तो नहीं है। मैं नहीं चाहता कि बड़ों के साथ बेकार वैर मोल लूँ। मैं एक बार धनगुप्त को धमकी दूंगा, इससे अगर कुछ फ़ायदा नहीं हुआ तो फिर राजा से शिकायत करूंगा। यदि मैं धनगुप्त को धमकी दूंगा तो वे अवश्य डर जाएंगे। भिखारी दास ने अपना विचार प्रकट किया। रामदास ने सुझाया, तब तो ऐसा करो, आज ही न्यायालय में जाकर वहाँ रखी पुस्तक में अपनी शिकायत दर्ज करो। उसमें लिख दो कि यदि मेरे साथ ज़बरदस्ती हुई तो मैं जाकर राजा से शिकायत करूँगा। अंत में अपना पता लिखना न भूलना। फिर न्यायाधिकारी तुम्हें बुला भेजेंगे। कुछ दिन उनके फैसले की प्रतीक्षा करो। अगर इसमें से कुछ नहीं निकला तो राजा से मिल सकते हो। भिखारी दास ने रामदास के प्रति कृतज्ञता प्रकट की। वहाँ से निकला और सीधे धर्मदास के दूसरे पुत्र वीरदास के यहाँ पहुँचा। अपनी समस्या उसके सामने रखते हुए कहा, मैं तुम्हारे भाई के पास जाकर आया हूँ। उन्होंने मुझे न्याय संबंधी सलाह दी है, पर एक बात मेरी समझ में नहीं आती कि इस बीच गुंडे आकर मेरे घर पर हमला बोल दे तो मैं क्या करूं। सुनो, गुंडों और पहलवानों के गुरु भीमराज के पास एक नामी शिष्य है, सिंहबल। वह बीस साल का नौजवान है, पर वह बड़े से बड़े पहलवान को भी हरा सकता है। वह एक साथ दस गुंडों को गिरा सकता है। तुम अपनी समस्या उसके सामने रखोगे तो वह तुम्हारी मदद करेगा। हमारे महाराज का भी उस पर विश्वास है कि वह गुणी लोगों की ही सहायता करता है। वीरदास ने भिखारी दास को नेक सलाह दी। तुम राजा के सेनापति के पास काम कर रहे हो, इसलिए तुम इन सब बातों को जानते हो। यह सुझाव देकर तुमने मेरा बड़ा उपकार किया है। मैं तुम्हारा बहुत एहसानमंद हूँ। यूँ धन्यवाद देते हुए भिखारी दास रत्नदास से मिलने चला। रत्नदास धर्मदास का तीसरा पुत्र था। नगर के मशहूर व्यापारियों में उसका तीसरा क्रमांक था। जब राजधानी में विदेशी व्यापारी आ जाते हैं तो राजा उसी को बुलाता है। माल की गुणवत्ता आजमाने में, हानि लाभ का अंदाज़ा लगाने में, गुण अवगुण का निर्णय करने में, यथोचित वार्तालाप करने में उसकी कुशलता पर महाराज को पूर्ण विश्वास था। भिखारी दास ने रत्नदास को अपना सारा हाल कह सुनाया। तुम्हारे भाइयों ने मुझे बड़ी अच्छी सलाह दी है, पर निर्बल और बलवानों की लड़ाई में न्याय भल ही निर्बल पक्ष में हो, फल सदा उनके अनुकूल संभव नहीं होता। सब लोग मिलकर मुझे सलाह दे सकते हैं कि मैं अपना मकान धनगुप्त को ही बेच दूं। धनगुप्त स्वयं मेरे मकान के लिए पाँच हजार मुद्राएं देने के लिए तैयार है। तुम मेरे मकान का सही मूल्यांकन कर सकते हो, इसलिए मैं तुम्हारी सलाह लेने आया हूँ।
इस पर रत्नदास ने कहा, तुम्हारा मकान शहर के केंद्रीय स्थान में है। उसका मूल्य कम से कम पचास हजार मुद्राएं होना चाहिए। वरागुप्त तो तुम्हारा मकान इस दाम में खरीदने को तैयार है। अपने दामाद के लिए इस इलाके में वह घर ढूंढ रहा है। रत्नदास को धन्यवाद देकर अब भिखारी दास ब्रह्मदास के पास पहुंचा। ब्रह्मदास धर्मदास का चौथा पुत्र था। उसने वेद, उपनिषद तथा काव्यों का संपूर्ण अध्ययन किया था। भिखारी दास ने ब्रह्मदास को अपनी सारी कहानी सुनाई। मेरा यह मकान पौत्रिक संपत्ति के रूप में मुझे प्राप्त हुआ है। मेरे पिताजी ने अपनी मृत्यु के समय यह मकान मेरी बेटी के नाम कर दिया। वह मेरी इकलौती बेटी है। एक अच्छा रिश्ता देखा मैं उसकी शादी करना चाहता हूँ। इस बीच धनगुप्त ने मेरा यह मकान हड़पने की अपनी योजना बनाई है। मेरे मकान पर कब्जा करने को और कोई उपाय ना बचा तो वह सोच रहा है कि उसके पुत्र की शादी मेरी पुत्री के साथ कर दे। पर मेरे विचार में धनगुप्त का पुत्र मेरे दामाद बनने लायक नहीं है। मैं यह सब तुमसे इसलिए कह रहा हूँ कि तुम इस समस्या का कुछ हल निकाल सको। ब्रह्मदास ने पल भर सोचा और कहा, राजधानी में संपन्न होने वाले हर विवाह के लिए राजदरबार के पुरोहित ज्ञानमिश्र की स्वीकृति होना आवश्यक है। तुम उनके सामने अपनी समस्या रखो तो हो सकता है वे इस विवाह को रोक सकते हैं। भिखारी दास ने ब्रह्मदास को धन्यवाद दिए और वह वहाँ से चल दिया। इस घटना के कुछ दिन बाद समाचार मिला कि भिखारी दास ने अपनी पुत्री का विवाह धनगुप्त के पुत्र के साथ कर दिया है। भिखारी दास ने नगर के बाहर रास्ते में एक जगह खरीद ली। वहाँ पर एक झोंपड़ी बना ली और उसमें रहने लगा। जब धर्मदास के चारों पुत्रों को यह खबर मिली तो उन्होंने आपस में मिलकर देर तक इस बात पर चर्चा की। वे इस निर्णय पर आए कि उन्होंने एक अयोग्य व्यक्ति को सलाह दी। बेहतर था कि वे सलाह न देते। यह कहानी सुनाकर बेताल ने राजा से पूछा, राजन, धर्मदास के पुत्रों का यह विचार कि उन्होंने एक अयोग्य व्यक्ति को सलाह दी गलत नहीं है क्या? भिखारी दास ने उनकी सलाह अनुसार धनगुप्त को धमकी दी, पर धनगुप्त कच्चे गुरु का चेला न था। वह जरा भी विचलित नहीं हुआ। इसका तात्पर्य यह कि उनकी सलाहें कार्यसिद्धि के अनुकूल नहीं थी। मेरी इस शंका का समाधान अगर जानकर भी तुम न दोगे तो तुम्हारा सिर फटकर उसके टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे।
इस पर राजा विक्रमार्क ने कहा, इस बात में जरा भी संदेह नहीं है कि धर्मदास के पुत्रों ने भिखारी दास जैसे अयोग्य व्यक्ति को सलाहें दी। यदि वह रामदास की सलाह के अनुसार राजा से मिलता या वीरदास के सुझाव के अनुसार भीम राजा के शिष्य सिंहबल से मदद मांगता या इसी प्रकार रत्नदास तथा ब्रह्मदास की सलाहों पर अमल करना तो धनगुप्त जरूर झुक जाता, पर भिखारी दास इन चारों द्वारा प्राप्त सलाहों पर अमल करने की हिम्मत न कर सका। उसकी इसी दुर्बलता से परिचित धनगुप्त ने इसका अनुचित लाभ उठाया। बस यही तथ्य की बात है। राजा के इस प्रकार मौन भंग होते ही बेताल शव के साथ अदृश्य हुआ और पेड़ पर जा बैठा।